हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Player में। तो दोस्तों आज हम फिर लाए हैं विज्ञान के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, जो कि Bihar police fireman, SSC GD, UPSI और जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा ताकि एग्जाम में एक भी क्वेश्चन गलत ना हो। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, परमाणु अभाज्य है, यह निम्नलिखित में से किसने प्रस्तावित किया था? क्या है कि परमाणु जो है अभाज्य, इसको हम इसको हम नहीं तोड़ सकते हैं। यह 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 किसने प्रस्तावित किया था? तो ये जॉन डाल्टन, डाल्टन के द्वारा ही बताया गया था कि परमाणु जो है वह अभाज्य है। याद रखिएगा, डाल्टन के द्वारा बताया गया था कि परमाणु अभाज्य है, इसे हम भाग में नहीं बांट सकते हैं, टुकड़ों में नहीं कर सकते हैं दोबारा। नेक्स्ट है, पदार्थ का परमाणविक सिद्धांत सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया? क्या है कि पदार्थ में जो है परमाणु होते हैं, यह सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया? तो ये जॉन डाल्टन, जॉन डाल्टन के द्वारा ही प्रस्तावित किया गया था। बताया गया था कि पदार्थ का परमाणविक सिद्धांत के बारे में जॉन डाल्टन के द्वारा ही बताया गया था। नेक्स्ट है, परमाणु संरचना का मॉडल किसने विकसित किया? क्या है कि परमाणु का जो संरचना होता है वह परमाणु के किसने विकसित किया? परमाणु संरचना जो है वह किसने विकसित किया कि परमाणु का साइज इस तरह का होगा? तो ये तो ये बोर तथा रदरफोर्ड, बोर तथा रदरफोर्ड ने ही परमाणु संरचना का मॉडल विकसित किया गया, गया था। ये याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, परमाणवीय नाभिक किसने खोजा था? क्या है कि परमाणु की नाभिक की खोज किसने की थी? इसका कहने का मतलब यही है कि नाभिक की खोज किसने की थी, तो रदरफोर्ड के द्वारा ही, रदरफोर्ड के द्वारा नाभिक की खोज की गई थी। याद रखिएगा, नाभिक की खोज किसने की थी? तो ये की थी रदरफोर्ड ने। नेक्स्ट है, परमाणु के नाभिक का आकार होता है। क्या है कि परमाणु का जो नाभिक होता है उसका साइज यानी आकार कितना होता है? तो याद रखिएगा, परमाणु के नाभिक का साइज जो होता है दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर, दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर जो होता है परमाणु के नाभिक का आकार होता है दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर। नेक्स्ट है, किन किरणों के प्रकीर्णन से नाभिक के आकार का आकलन किया जाता है? यानी कि वह कौन सा किरण है जिसको प्रकीर्णित करा के हम नाभिक का जो आकार है उसको हम ज्ञात करते हैं? तो यह है अल्फा कण। अल्फा कण के प्रकीर्णन से ही नाभिक के आकार के बारे में पता चलता है कि कौन से तत्व का नाभिक कितना बड़ा है या कितना छोटा है। नेक्स्ट है, रदरफोर्ड के अल्फा कणों के प्रयोग से सर्वप्रथम दिखाया गया कि परमाणु में होते हैं। यानी कि रदरफोर्ड के जो अल्फा कण के प्रयोग प्रयोग से सर्वप्रथम दिखाया कि परमाणु में क्या होते हैं। रदरफोर्ड ने अल्फा कण के प्रकीर्णन से क्या पता लगाने की कोशिश की, तो उसने पता लगाया कि परमाणु में क्या होते हैं, नाभिक होते हैं। पहले ही देख चुके हैं कि नाभिक की खोज जो है वह रदरफोर्ड ने किया था। तो अल्फा कण के प्रकीर्णन से ही रदरफोर्ड को पता चला था कि परमाणु में क्या होते हैं, नाभिक होते हैं।
नेक्स्ट है, रदरफोर्ड के पतले स्वर्ण पर्ण पर अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग निम्नलिखित में से किसकी खोज के लिए उत्तरदायी है? क्या है कि रदरफोर्ड के जो पतले स्वर्ण पर्ण पर जो है अल्फा कण का प्रकीर्णन का प्रयोग किया तो उसने क्या मिला, उसे रदरफोर्ड को क्या मिले? तो तो रदरफोर्ड के परमाणु के नाभिक मिले। अल्फा कण के प्रकीर्णन जब सो जब सोने के जो प्लेट पर किया गया तो उसमें परमाणु में नाभिक की नाभिक दिखाई दिया उनको। क्या है कि रदरफोर्ड के प्रकीर्णन परीक्षण ने किसकी मौजूदगी को सिद्ध किया? यानी कि रदरफोर्ड के जो प्रकीर्णन हुआ अल्फा कण पर, उसमें परीक्षण ने में परमाणु में कौन सी चीज़ की जो है मौजूदगी सिद्ध हुई? तो यह परमाणु में न्यूक्लियस यानी कि परमाणु में नाभिक जो है वह सिद्ध हुई अल्फा कण जब जब रदरफोर्ड ने अल्फा कण के प्रकीर्णन का परीक्षण किया तो। नेक्स्ट है, नाभिक के धनावेशित होने की खोज की थी। क्या है कि नाभिक में जो है वह धनावेशित होता है, यह धनावेश होता है, यह किसने खोज किया था? तो ये रदरफोर्ड ने ही रदर तो ये रदरफोर्ड ने ही खोज की थी कि परमाणु में जो है, परमाणु के नाभिक में जो है वह धनावेश होते हैं। नेक्स्ट है, एक परमाणु के तीन आधारभूत अवयव कौन होते हैं? क्या है कि परमाणु में कौन से तीन अवयव होते हैं? तो ये होते हैं प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तथा इलेक्ट्रॉन। ये तीनों मिलकर किसी एक परमाणु का निर्माण होता है। परमाणु में क्या होते हैं? परमाणु में प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु के नाभिक में निम्न कण होते हैं। क्या है कि परमाणु के जो नाभिक में वह कौन कौन से कण होते हैं? तो होते हैं प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। क्या है? ऑप्शन ए, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं किसी भी परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पी प्लस एन दोनों मिलकर परमाणु के नाभिक का निर्माण होता है। याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, परमाणु में कौन से मूल कण समान संख्या में स्थित होते हैं? क्या है कि वह कौन से मूल कण है जो परमाणु में समान संख्या में होते हैं, यानी कि दोनों की जो संख्या होती है वह बराबर होती है। तो ये होता है इलेक्ट्रॉन प्लस न्यूट्रॉन। क्या है? Electron plus neutron, electron plus neutron जो होते हैं, इलेक्ट्रॉन किधर है? इलेक्ट्रॉन तर और इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन जो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन ऑप्शन बी याद रखिएगा। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन जो होते हैं वह परमाणु में समान संख्या में होते हैं, जितना इलेक्ट्रॉन होगा उतना ही प्रोटॉन होगा, याद रखिएगा, परमाणु में स्थित होते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन एक अस्थायी कण है? क्या है कि निम्नलिखित में से कौन से एक अस्थायी कण है, यानी कि परमानेंट कण है? तो वह है न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन जो है, न्यूट्रॉन एक अस्थायी कण है, याद रखिएगा, न्यूट्रॉन एक अस्थायी कण है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक आवेश रहित कण है, यानी कि उस पर कोई चार्ज नहीं होता है, न्यूट्रल, न्यूट्रल यानी कि आवेशहीन होता है, उदासीन जिसको हम बोलते हैं। तो यह है न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन जो है, न्यूट्रॉन वह उदासीन होता है, यानी कि न्यूट्रलाइज होता है न्यूट्रॉन। ने, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी तत्व के परमाणु क्रमांक का सबसे सही निर्धारण करता है। क्या है कि वह कौन सा तत्व, कौन सा है जो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में से कौन सा है जो जो तत्व के परमाणु क्रमांक यानी परमाणु की संख्या के सही निर्धारण करता है। तो ये करता है प्रोटॉनों की संख्या। प्रोटॉनों की संख्या पर ही परमाणु परमाणु संख्या निर्भर करती है कि उसमें जितने भी प्रोटॉन की संख्या होगी उतना ही परमाणु संख्या होगी। नेक्स्ट है, वर्ष अठारह सौ सत्तानवे में इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी। क्या है कि इलेक्ट्रॉन की जो खोज हुई थी वो अठारह सौ सत्तानवे में कौन किया था, तो ये जे जे थॉम्सन, याद रखिएगा बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, जे जे थॉम्सन के द्वारा ही इलेक्ट्रॉन की खोज की, की, की गई थी अठारह सौ सत्तानवे में। नेक्स्ट है, सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आवेश का सफलतापूर्वक निर्धारण किसने किया। क्या है कि इलेक्ट्रॉन पर जो होते हैं वह आवेश होते हैं, यह, यह इसका निर्धारण मान यानी कि किसने खोज किया था कि इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है, तो ये तो ये खोज किया किया था मिलिकन ने। मिलिकन के द्वारा ही बताया गया था कि इलेक्ट्रॉन पर आवेश होते हैं, जो कि इलेक्ट्रॉन पर निगेटिवली चार्ज यानी कि ऋणावेशित होते हैं इलेक्ट्रॉन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वह कण कौन सा है जो जो ऋणात्मक रूप से आवेशित होता है। क्या है कि ऋणावेश किस पर होता है, तो याद रखिएगा इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन जो होता है वह ऋणात्मक यानी कि इलेक्ट्रॉन पर ऋणावेश होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति की खोज सर्वप्रथम किसने की थी। क्या है कि इलेक्ट्रॉन पर इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति की खोज यानी कि इलेक्ट्रॉन तरंग के प्रकृति का होता है, यह यह सर्वप्रथम किसने खोजा था, तो ये डी ब्रॉगली, डी ब्रॉगली के द्वारा ही खोजा गया, इलेक्ट्रॉन की तरंग की प्रकृति डी ब्रॉगली के द्वारा खोजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है। क्या है कि इलेक्ट्रॉन पर जो होता है वह निगेटिवली चार्ज कितना होता है, तो याद रखिएगा option A minus one point six into ten S to power minus ninety यानी माइनस एक दशमलव छः गुने दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम जो होता है वह इलेक्ट्रॉन पर याद आवेश होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी परमाणु में परिक्रमण कर रहे किसी इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा। क्या है कि किसी परमाणु के अंदर जो होता है वह इलेक्ट्रॉन घूमते रहता है, तो उसकी कुल ऊर्जा जो होती है वह सदा धनात्मक होती है। याद रखिएगा किसी भी परमाणु के इलेक्ट्रॉन की जो परिक्रमण इलेक्ट्रॉन कर रहे इलेक्ट्रॉन की जो कुल ऊर्जा होती है वह हमेशा धनात्मक होती है।
नेक्स्ट है, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? प्रोटॉन प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो प्रोटॉन की जो खोज है वह गोल्ड स्टीन गोल्ड स्टीन के द्वारा प्रोटॉन की खोज की गई थी। गोल्ड स्टीन के द्वारा प्रोटॉन की खोज की गई थी, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, प्रोटॉन पर आवेश डैश पर आवेश के बराबर होता है। क्या है कि प्रोटॉन पर जो आवेश होता है वह किसके आवेश के बराबर होता है? तो ये होता है अल्फा कण। अल्फा कण के आवेश के बराबर प्रोटॉन पर जो आवेश होता है वह अल्फा कण के आवेश के बराबर होता है। नेक्स्ट है, ऋणावेशित परमाणु यानी ऋणायन में प्रोटॉन की संख्या क्या है? क्या है कि ऋणायन जो होता है ऋणावेश परमाणु, उसमें प्रोटॉन की संख्या कितनी होती है? तो याद रखिएगा, परमाणु में इलेक्ट्रॉन की संख्या के बराबर, परमाणु में जो इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है उसके बराबर प्रोटॉन की संख्या होती है। इलेक्ट्रॉन प्लस प्रोटॉन की संख्या के बराबर इलेक्ट्रॉन की संख्या जो होती है वह प्रोटॉन की संख्या के बराबर होते हैं, यानी कि जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उतने ही प्रोटॉन होंगे, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, न्यूट्रॉन का पता लगाने वाले वैज्ञानिक का क्या नाम है? यानी कि वह कौन से वैज्ञानिक थे जिन्होंने न्यूट्रॉन की खोज की थी? तो ये तो ये चैडविक के द्वारा, चैडविक के द्वारा न्यूट्रॉन की खोज की गई थी, याद रखिएगा। चैडविक, जेम्स चैडविक जो है वह न्यूट्रॉन की खोज की थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होता? वीवीआई क्वेश्चन। कौन से परमाणु है जिसके जिसके नाभिक में जो होता है वह न्यूट्रॉन नहीं होता है? तो होता है लिथियम। लिथियम के जो परमाणु होते हैं, लिथियम जिसका अनुसूची होता है एल आई, लिथियम के परमाणु में जो होता है वह इलेक्ट्रो न्यूट्रॉन नहीं होते हैं। नेक्स्ट है, पॉजिट्रॉन के खोजकर्ता कौन है? पॉजिट्रॉन किसने खोजा था? पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो ये तो ये एंडरसन, एंडरसन जो है, एंडरसन उसके द्वारा पॉजिट्रॉन की खोज की गई थी, एंडरसन के द्वारा, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, वह कण जो न्यूक्लियॉन को बंधे रखने का कार्य करता है, यानी कि वह कण कौन सा है जो न्यूक्लियॉन यानी नाभिक को बंधे रखने का कार्य कार्य करता है? तो वह कण है, वह कण कौन सा है जो। नेक्स्ट है, एक भारतीय वैज्ञानिक जिसका नाम एक विशिष्ट मूल कण के साथ जुड़ा हुआ है, वह कौन से भारतीय वैज्ञानिक है जिसका नाम मूल कण के साथ जुड़ा हुआ है? तो वह है बोस। बोस जो है, जगदीश चंद्र बोस, जेसी बोस, उसका नाम जो है वह मूल कण के साथ जुड़ा हुआ है।
नेक्स्ट है, किस न्यूक्लियर कण में कोई द्रव्यमान और कोई आवेश नहीं होता किंतु प्रचक्रण होता है? वह कौन सा न्यूक्लियर कण है जो जिसमें कोई द्रव्यमान और और कोई आवेश नहीं होता किंतु चक्रण होता है, यानी कि चक्र करता रहता है, तो वह है वह न्यूट्रॉनो है, न्यूट्रिनो। ऑप्शन सी न्यूट्रिनो जो है वो उसमें न तो द्रव्यमान होता है और न ही आवेश होता है उसमें न्यूट्रिनो। नेक्स्ट है, वह कण जो न्यूक्लियॉन को बंधे रखने का कार्य करता है, वह कौन सा कण है जो न्यूक्लियन यानी कि नाभिक को बंधे रखने का कार्य करता है, तो वह होता है न्यूट वह कौन सा होता है, तो वह होता है मेसॉन। मेसॉन जो होता है वह न्यूक्लियॉन यानी कि नाभिक को बंधे रखने का कार्य करता है। नेक्स्ट है, न्यूट्रिनो की खोज करता क्या है कि न्यूट्रिनो को किसने खोजा था? न्यूट्रिनो को, तो न्यूट्रिनो को जो खोज की थी न्यूट्रिनो को, वो पाउली के द्वारा न्यूट्रिनो की खोज की गई थी। नेक्स्ट है, मेसॉन के खोज करता है। मेसॉन के जो खोज करता है वह कौन है? मेसॉन। मेसॉन एक मूल कण है जिसका खोज युकावा युकावा के द्वारा मेसॉन की खोज की गई थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक परमाणु का भाग नहीं है? निम्नलिखित में से वह कौन सा एक परमाणु का भाग नहीं है, तो यह है फोटॉन। फोटॉन जो है वह परमाणु का भाग नहीं है, लेकिन परमाणु में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तीनों मौजूद होते हैं किसी भी मूलकण में। नेक्स्ट है, द्रव्यमान संख्या किसका होता है? क्या है कि द्रव्यमान संख्या जो होता है वह किसका योग होता है? द्रव्यमान संख्या तो यह होता है प्रोटॉन और neutron, P plus N. Option D, proton और न्यूट्रॉन का जो योग होता है वह होता है द्रव्यमान संख्या। नेक्स्ट है, न्यूक्लियस की द्रव्यमान संख्या क्या है कि न्यूक्लियस की की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? न्यूक्लियस की द्रव्यमान संख्या तो ये होता है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन। नेक्स्ट है, किसी परमाणु के परमाणु द्रव्यमान और द्रव्यमान संख्या के अंतर को क्या कहते हैं? क्या है कि किसी भी परमाणु के परमाणु द्रव्यमान और द्रव्यमान संख्या के अंतर को क्या कहते हैं? तो यह कहते हैं द्रव्यमान क्षति। द्रव्यमान क्षति जो होता है वह किसी भी परमाणु के परमाणु द्रव्यमान और द्रव्यमान संख्या के अंतर होता है। नेक्स्ट है, किसी तत्व के रासायनिक गुण निर्भर करते हैं, यानी कि किसी तत्व के जो होते हैं रासायनिक गुण वह किस पर निर्भर करता है? तो यह परमाणु संख्या, परमाणु संख्या पर जो किसी तत्व के रासायनिक गुण निर्भर करते हैं परमाणु संख्या पर।
क्या है कि जब जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्ष में होते हैं तो उसमें क्या पाया जाता है? क्या है कि जब दो इलेक्ट्रॉन जो होता है वह एक ही कक्ष में होता है तब क्या होता है? तो इलेक्ट्रॉन पर होते हैं निगेटिवली चार्ज। अब जब दो दो सेम चार्ज एक दूसरे एक दूसरे के एक ही कक्ष में होंगे तो उसमें क्या होगा? विपरीत चक्कर, वो एक इधर की तरफ और एक इधर की तरफ भागेगा, तो ये होता है विपरीत चक्रण। जब जब दो समान आवेश के बीच क्या होता है? प्रतिकर्षण उत्पन्न होता है दो समान आवेश के बीच, याद रखिएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनिश्चितता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। क्या है कि अनिश्चितता का जो सिद्ध अनिश्चित अनिश्चितता का सिद्धांत, जब कोई इलेक्ट्रॉन उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में जाता है तो क्या होता है? क्या है कि जब कोई इलेक्ट्रॉन जो है वह उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में जाता है तो वह क्या होता है? तो वह होता है ऊर्जा का उत्सर्जन। ऊर्जा का उत्सर्जन होता है जब कोई इलेक्ट्रॉन उच्च कक्षा से निम्न यानी कि ऊपर से नीचे आता है, यानी ऊंचे वाला कक्षा से नीचे वाला कक्षा में जाता है तो ऊर्जा का उत्सर्जन होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्न युग्मों में से कौन सा एक कण प्रतिकण युग्म है? क्या है कि इनमें कुछ कुछ कण के जो है युग्म दिए गए हैं, उनमें से प्रतिकण यानी कि विपरीत कण युग्म कौन से है? तो तो ये है इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन। ऑप्शन ए, इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन जो है वह एक प्रतिकण है यानी कि विपरीत कण है। नेक्स्ट है, किसी नाभिक के परमाणु संख्या जेड तथा इसकी द्रव्यमान संख्या एम है तो नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या होगी। क्या है कि किसी परमाणु के क्रमांक परमाणु क्रमांक यानी कि परमाणु संख्या जेड है तथा इसकी द्रव्यमान संख्या एम है, तब नाभिक में न्यूट्रॉन कितनी होगी? तो ये होगी M minus Z. M minus Z परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या के अंतर अंतर जो होता है वह न्यूट्रॉन की संख्या होती है। याद रखिएगा, परमाणु संख्या माइनस द्रव्यमान संख्या बराबर होता है क्या होता है? न्यूट्रॉन की संख्या। नेक्स्ट है, परमाणविक संख्या जेड एवं द्रव्यमान संख्या ए के एक परमाणु में इलेक्ट्रॉन की संख्या। क्या है कि परमाणु संख्या जो है वह परमाणु संख्या जेड और द्रव्यमान संख्या ए के परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी? तो परमाणु संख्या जो है जेड, तो उसमें परमाणु की संख्या जेड ही होगी, परमाणु की संख्या जो होगी वह जेड ही होगी, याद रखिएगा।
नेक्स्ट है, एक तत्व में इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की संख्या 18 तथा 20 है, इस तत्व का द्रव्यमान क्या है कि एक इलेक्ट्रॉन में एक एक तत्व में इलेक्ट्रॉन और और न्यूट्रॉन की संख्या जो है वह 18 तथा 20 है, तो इस तत्व का जो द्रव्यमान होगा वो 38 होगा, क्योंकि द्रव क्योंकि द्रव्यमान जो होता है वह होता है इलेक्ट्रॉन प्लस न्यूट्रॉन की संख्या, तो ये 38 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक परमाणु में 9 इलेक्ट्रॉन, 9 प्रोटॉन तथा 10 न्यूट्रॉन है, इसकी द्रव्यमान संख्या होगी। क्या है कि एक जो परमाणु है उसमें 9 इलेक्ट्रॉन तथा 9 प्रोटॉन तथा 10 न्यूट्रॉन है, तो इसकी तो इसकी जो है मास नंबर यानी कि द्रव्यमान संख्या, तो द्रव्यमान संख्या होता है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के योग होता है प्रोटॉन, तो इसकी संख्या जो होगी वह 19 होगी। यह द्रव्यमान संख्या जो होगी वह 19 होगी, क्योंकि द्रव्यमान संख्या जो होता है इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन के योग, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन के योग को हम द्रव्यमान संख्या कहते हैं। तो न्यूट्रॉन 10 है और इलेक्ट्रॉन 9 है, तो ये मिला के 19 हुआ। नेक्स्ट है, एक तत्व में परमाणु, एक तत्व के परमाणु में 19 प्रोटॉन तथा 20 न्यूट्रॉन है, तो इसकी द्रव्यमान संख्या 19 प्रोटॉन तथा 20 न्यूट्रॉन है, तो द्रव्यमान संख्या, तो इसकी जो द्रव्यमान संख्या होगी वो होगी उनचालीस, थर्टी नाइन, थर्टी नाइन द्रव्यमान संख्या होती है neutron plus proton, neutron plus proton जो होती है वह द्रव्यमान संख्या होती है न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन। नेक्स्ट है, किसी तत्व के परमाणु में 2 प्रोटॉन, 2 न्यूट्रॉन तथा 2 इलेक्ट्रॉन है, तो इसकी द्रव्यमान संख्या, तो द्रव्यमान संख्या जो होती है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के योग होती है, तो प्रोटॉन 2 और न्यूट्रॉन 2, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन 2 मिला के इसका सही उत्तर हो जाएगा 4। नेक्स्ट है, एक परमाणु का द्रव्यमान 23 और परमाणु क्रमांक 11 है, तो प्रोटॉन की संख्या ज्ञात कीजिए। क्या है कि परमाणु की जो द्रव्यमान है वह 23 है और परमाणु क्रमांक यानी कि परमाणु संख्या 11 है, तो प्रोटॉन की संख्या कितनी होगी? तो प्रोटॉन की संख्या जो होगी वह 11 ही होगी, क्यों प्रोटॉन की संख्या जो होगी वह 11 होगी, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, कार्बन का परमाणु क्रमांक 6 तथा परमाणु भार 12 है, तो इसके नाभिक में कितने प्रोटॉन होते हैं? तो इसके न्यूट्रॉन, तो इसके तो इसके तो कार्बन के परमाणु भार 6 है, तो परमाणु भार जो होता है वह इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन के योग होता है, तो 6 6 मिला के 12, तो इसके नाभिक में प्रोटॉन जो होंगे वो 6 ही होंगे, याद रखिएगा।
नेक्स्ट है, यदि किसी कक्षा की संख्या n से व्यक्त किया जाए तो उसकी कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होगी? यानी कि यदि किसी कक्षा की संख्या जो है जो हम n के रूप में व्यक्त करते हैं तो तो उसकी कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? तो वो होंगे two n square. Two n square जो होंगे वो उसके कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन होंगे। नेक्स्ट है, किसी परमाणु की बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं? क्या है कि कोई कोई भी परमाणु है उसके बाह्यतम कक्षा जो होता है वह उसमें अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं? तो उसमें जो है वह आठ से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं रह सकते हैं। आठ से ज़्यादा बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन नहीं रह सकते हैं। नेक्स्ट है, यदि किसी परमाणु की तीसरी कक्षा में कक्षा सबसे बाहरी कक्षा हो तो उसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है? क्या है कि किसी परमाणु की बाहरी कक्षा यदि तीसरी कक्षा हो तो उसमें इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो याद रखिएगा उसकी अधिकतम इलेक्ट्रॉन जो होते हैं तीसरी कक्षा में वह अठारह अठारह से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं। नेक्स्ट है, किसी तत्व के परमाणु की दूसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या हो सकती है। क्या है कि किसी तत्व के परमाणु की दूसरी कक्षा में जो होते हैं वह अधिकतम इलेक्ट्रॉन, कोई भी परमाणु हो उसकी अधिकतम दूसरी कक्षा में जो होते हैं वह आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। दो, आठ, अठारह इस तरह से होता है, तो आठ ही हो सकते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी संख्या इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या है जो एम सेल में मौजूद रहता है? तो वह एम सेल में जो होता है वह अठारह इलेक्ट्रॉन होते हैं। क्या होते हैं? एम किसी भी परमाणु के जो एम सेल में अठारह इलेक्ट्रॉन अधिकतम होते हैं। नेक्स्ट होते हैं, नेक्स्ट है परमाणु विद्युत होते हैं। क्या है कि परमाणु में जो होते हैं, परमाणु जो होता है वो विद्युत के क्या होता है, उदासीन रूप में पाया जाता है। क्या है कि परमाणु जो है वह वह उदासीन होता है, उस पर कोई चार्ज नहीं होता है परमाणु पर, याद रखिएगा परमाणु पर उदासीन होता है परमाणु। नेक्स्ट है फोटोन की ऊर्जा ई, संवेग पी तथा वेग सी में सही संबंध है। क्या है कि फोटोन की ऊर्जा जो है वह ई है, संवेग पी तथा वेग सी है, तो इसमें क्या संबंध है? तो ये होता है, तो ये होता है पी पी बराबर ई बटे सी, पी बराबर ई बटे सी जो होता है वह फोटोन की ऊर्जा, संवेग और वेग में सही संबंध होता है। नेक्स्ट है अस्थाई नाभिक में क्या होते हैं? क्या है कि अस्थाई नाभिक में जो होते हैं वह क्या होते हैं? तो प्रोटॉन बराबर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन की संख्या बराबर जो होता है वह प्रोटॉन बराबर न्यूट्रॉन होता है। प्रोटॉन की संख्या जो होता है वह न्यूट्रॉन की संख्या के लगभग बराबर होते हैं। न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या लगभग समान होते हैं, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या लगभग समान होते हैं।
नेक्स्ट है परमाणु की प्रभावी त्रिज्या। क्या है कि परमाणु की जो त्रिज्या होती है वह लगभग कितनी होती है? तो होता है दस के पावर माइनस दस मीटर जो होता है वह परमाणु की त्रिज्या होती है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, परमाणु की त्रिज्या दस के पावर माइनस दस मीटर। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जित ताकि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अगर चैनल पर अपलोड हो तो सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। तो वीडियो देखने के लिए बहुत ही धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।